हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल परीक्षा हॉल 247 पे। जैसा कि आज JSSC की ओर से एक नोटिफिकेशन रिलीज किया गया जिसमें कि जो एग्जामिनेशंस के डेट है टेंटेटिवली क्या है उसको एक्सटेंड किया गया है। दोस्तों JSSC जो है हमें अधिकारी बनने का मौका दे रही है। यह तीन महीने का जो हमारे पास टाइम है, ये जो नब्बे दिन का जो हमें टाइम मिला है, इसमें किस प्रकार से इस नब्बे दिन को जो पॉजिटिवली हम इसको यूज करें, एक प्रॉपर तरीके से यूज करें, किस प्रकार से इसको यूज करें। दोस्तों अगर अभी भी आपको ऐसा लग रहा है कि क्या पढ़ें, कितना पढ़ें, कैसे पढ़ें, किस तरह से इस नब्बे दिनों को इस तरह से यूटिलाइज करें कि रिजल्ट हो और अधिकारी हम बने, अगर आपके अंदर एक आग है, अगर आपके अंदर एक जुनून है, तो आइए हमारे साथ जुड़िए और हम लोग मिल करके इस एग्जाम को क्रैक करेंगे। लेकिन सबसे पहला सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी तक हमारे चैनल पर सत्तर दिन का मास्टर प्लान आ रहा था जिसमें कि बहुत सारे स्टूडेंट थे जिसको कंफ्यूजन था कि सत्तर दिन सर बोल रहे हैं, सत्तर दिनों में क्या होगा, या फिर एग्जाम का डेट दे दिया गया है अप्रैल में। तो मैं कह रहा था कि एग्जामिनेशंस जो है बहुत मोस्ट प्रोबेबली अप्रैल में नहीं होगा, जैसा कि आज JSSC ने दिया है नोटिफिकेशन। तो आप यह पक्का हो गया कि हमें नब्बे दिनों का टाइम मिल चुका है। इन नब्बे दिनों को कैसे यूज करेंगे, इसमें किस तरह से पढ़े, कितना पढ़ेंगे और किस प्रकार से पेपर टू, पेपर वन और पेपर थ्री का हमारा क्या स्ट्रेटेजी रहेगा, सब कुछ इस वीडियो में बात करेंगे। चलिए बात करने से पहले एक बार हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर चलते हैं और उसको देखते हैं कि क्या है नोटिफिकेशन में। दोस्तों अभी हम JSSC के ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो, जो आई है उस पर हैं। देखिए यहाँ पर फर्स्ट नंबर में लिखा गया है झारखंड साइंटिफिक असिस्टेंट वाला, साइंटिस्ट असिस्टेंट वाला जो एग्जाम था वह मार्च महीने के तृतीय सप्ताह में आयोजित की जाएगी। और जो हमारा मेन है JSSC CGL, आप यहाँ पर देख रहे होंगे JSSC CGL, तो इसका एग्जाम जो है वह ओएमआर यानी कि ऑफलाइन मोड में होगा। ठीक है, ओएमआर आपने पढ़ा है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में, उसके बारे में हम लोगों ने अच्छे से बात किया। तो ऑफलाइन मोड में इसका एग्जाम होगा और यह मई माह के अंतिम सप्ताह में होगा। तो पूरा मार्च है, पूरा अप्रैल है और फिर मई है, तो लगभग हमारे पास तीन महीने का टाइम है। इस तीन महीने को इस प्रकार से यूटिलाइज करना है, इस प्रकार से इसको भुनाना है, यह जो टाइम हमें मिला है ताकि हमारा रिजल्ट हो। जो सीरियस स्टूडेंट है वो हमारे साथ जरूर जुड़ेंगे, हमारे इस कारवां में जुड़ेंगे और अपना रिजल्ट को पक्का करेंगे। चलिए हम लोग एक एक करके पेपर टू के बारे में बात करेंगे। जो सिलेबस हो गया है, जो सिलेबस होने वाला है उसके बारे में अच्छे से बात करेंगे। कैसे हम अपना हंड्रेड परसेंट इसमें दें, कैसे हम इस नब्बे दिनों में अपना जान लगा दें एड़ी चोटी एक करके इस एग्जाम को क्रैक करें। दोस्तों हम असफल नहीं है, बस इस बार हमारा रिजल्ट आएगा। तो इसका हो गया। यहाँ पर देखिए झारखंड जेई का जो है वह जुलाई माह का प्रथम सप्ताह डिप्लोमा स्तर जो सॉरी अप्रैल माह का अंतिम सप्ताह में इसका एग्जामिनेशन होगा। उत्पाद सिपाही का जो है वह अगस्त माह के, एक मिनट, लिखित परीक्षा जो है जुलाई माह का तृतीय सप्ताह, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख चुके होंगे। हम लोग बात करेंगे अभी अपने स्ट्रेटेजी के बारे में, पेपर टू और पेपर थ्री की। दोस्तों जो इसका पेपर टू का पेपर वन है उसमें हिंदी और इंग्लिश पूछे जाएंगे, तो वह क्वालिफाइंग नेचर का है तो वह आपसे हो जाएगा, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि पेपर वन भी थोड़ा हम गाइड कर दें तो आप कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। मैं मैथ्स और सॉरी हिंदी और इंग्लिश के कुछ वीडियोज जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख करके मैं डाल दूंगा, जितना हो पाए उतना कर लेंगे तो आसानी से वो हो जाएगा। मैंने पहले भी इसके बारे में बताया था कि टेंथ लेवल के हिंदी हिंदी ग्रामर और इंग्लिश ग्रामर को लेकर के उसको लगाइए, tense, active voice, passive voice है, ठीक है, नरेशन है, तो इस टाइप के, और जो आप उसको पैसेज भी पूछा जाएगा तो वहां से मेरा पासिंग मार्क्स पेपर वन में हो जाएगा। मेन है पेपर टू, ठीक है, जिससे कि हमारा क्या होगा, मेरिट बनेगा, ठीक है। और अगर आप खोरठा खोरठा लेकर के इस एग्जाम को, इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको खोरठा का शानदार तरीके से पूरा सिलेबस कवर करवाएंगे। दोस्तों पूरा सिलेबस कवर करवाएंगे, हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर करवाएंगे। जो बच्चे हमसे पढ़ रहे हैं खोरठा, उसे पता होगा कि हम यहाँ पर क्या कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं, यहाँ पर जो कंटेंट का क्वालिटी है वह क्या है, उसको अच्छे से पता होगा। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि खोरठा का जो खोरठा के कंटेंट का क्वालिटी जो यहां पर मिल रही है उससे आप सेटिस्फाई हैं या नहीं। अगर नहीं है तो भी बताइए, हैं तो भी बताइए, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलेगी कि नहीं खोरठा के सिलेबस को अपना पूरा हंड्रेड परसेंट मेहनत करके आपके लिए पूरा खोरठा सिलेबस फ्री में इतना अच्छा कंटेंट को डिलीवर करा जाए पूरे तरीके से फ्री में। लेकिन यह सब कुछ आपके ऊपर है, आपके सपोर्ट की जरूरत है दोस्तों। इस चैनल को पूरे झारखंड में फैला दीजिए। अगर इस चैनल को पूरे झारखंड में एक एक बच्चों के मोबाइल में फैला दीजिए, जो JSSC CGL दे रहा है, जो झारखंड उत्पाद सिपाही देगा, जेटेट देगा, तो पूरे झारखंड में इस चैनल को फैला दीजिए। आपसे यही गुजारिश होगी और खोरठा का आपसे यही फी भी होगा हमारे लिए। तो इतना आप अगर करते हैं तो यहां पर खोरठा का पूरा सिलेबस तो हम फ्री करेंगे ही। ऐसा कुछ नहीं है कि आप अगर नहीं सपोर्ट करेंगे तो हम खोरठा के सिलेबस को आपको कवर नहीं करवाएंगे, मैं तब भी करवाऊंगा, लेकिन यह आपके ऊपर है, आपका कर्तव्य है कि आप हमारे चैनल को एक एक मोबाइल में, झारखंड के हर एक मोबाइल में आप पहुंचाएंगे। यह मैं आपसे आशा करता हूं। देखिए खोरठा का जो सिलेबस है उसको कैसे हम लोग पूरा करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। तो चूंकि नब्बे दिनों का टाइम है तो हम तीस दिनों, तीस दिन या फिर पैंतालीस डेज में, तीस से लेकर पैंतालीस दिनों के भीतर ही खोरठा के पूरे सिलेबस को एमसीक्यू के साथ कवर करेंगे।
अब थोड़ा सा खोरठा के बारे में मैं बात कर लेता हूं कि खोरठा का सिलेबस कैसे कवर करा जाएगा, ठीक है। अभी हमारे पास 90 दिनों का टाइम है। खोरठा का कल से वीडियो जो है रेगुलर अपलोड होने शुरू हो जाएंगे। 30 से 45 दिनों का ये होगा कोर्स, ठीक है। कोर्स का ड्यूरेशन क्या है? 30 से 45 दिन, जिसमें कि कंप्लीट खोरठा को हम लोग यहाँ पर कवर कर लेंगे। पूरा खोरठा 100% सिलेबस खोरठा का हम लोग यहाँ पर JSSC CGL के लिए कंप्लीट कवर कर लेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ा जाएगा, शानदार तरीके से सब कुछ कवर कर लेंगे। 30 से 45 दिन आप लोग गांठ बांध लीजिए। उसके बाद, उसके बाद से क्या होगा, एमसीक्यू टेस्ट और फुल लेंथ टेस्ट चलेगा, ठीक है। MCQ test, full length test, और ये लाइव लेंगे। दोस्तों आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये जो स्ट्रेटेजी है वो कैसा लग रहा है और आप हमारे खोरठा के कंटेंट से खुश हैं या नहीं। अगर खुश हैं तो आपकी खुशी हमारे लिए फी है, आपका सपोर्ट, आपका प्यार हमारे लिए फी है, आपके लिए कोई यहाँ पर फी नहीं लिया जाएगा। आप जो पेड का जो यहाँ पर भागम भाग मचा हुआ है अभी इस टाइम पर, तो आपको कहीं पर कोई पेड पैसा हमसे हमको नहीं देना पड़ेगा, कोई फी नहीं है, आपका केवल और केवल फी है आपका प्यार, आपका सपोर्ट। तो आप जरूर कमेंट में मुझे बताइएगा कि हमारा खोरठा का जो कंटेंट है अभी आप लोगों को कैसा लग रहा है। तो 30 से 45 दिन देखिए, अभी छायर कहानी संग्रह में हमने पहले के सिलेबस के कंपैरिजन में 3 कहानियों को कर लिया है, यहाँ से 7 कहानियाँ बची हुई है। उसके बाद सोंद माटी को कंप्लीट किया, खोरठा निबंध कंप्लीट कर लिया है, इसमें एक निबंध बचा हुआ है प्रेमचंद वाला। तो कुल मिलाकर इधर 7 कहानी, एक प्रेमचंद, तो 8 जो है कहानी कुल मिलाकर हमारे पास गद्य भाग में बचा हुआ है, ठीक है। 8 कहानियां गद्य भाग में, याद रखिएगा। तो 8 कहानियां कितना दिन, हम अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं तो कितना दिन लगेगा, एक दिन। 8 कहानी एक दिन में कवर हो जाएगा, गद्य भाग खत्म। पद्य भाग में हम लोग एक मौनी फूल और आंखिक गीत को कवर कर लिए बहुत अच्छे तरीके से। जरूर बताइएगा कैसा लगा है आंखिक गीत, एक मौनी फूल, दामोदरे कोराय और खोरठा कोठ पैदे खड़ी, ये दोनों बचा हुआ है। इसमें कुल 22 कविताएं हैं, ठीक है, और इसमें जो है 6 या 7 है। दामोदरे कोराय में थोड़ा लंबा लंबा है, ठीक है। तो 22 कविताओं का मतलब है 2 या 3 पार्ट, ठीक है, 2 पार्ट या 3 पार्ट। तो 2 पार्ट या 3 पार्ट तो 1 या 2 दिन, ठीक है। शिव ये जो दामोदरे कोराय है इसको 4 पार्ट, तो 2 या 3 मतलब एक सप्ताह लगेगा पद्य भाग में। इसके एमसीक्यू को कराएंगे तो लगेगा 7-8 दिन, ठीक है। हम लोग जो है यहाँ पर अजगर नाटक को कर लिए हैं, अजगर नाटक कंप्लीट हो चुका है, इसके एमसीक्यू भी लगा लिए हैं। अब यहाँ पर बचा हुआ है डाह, चाबी खाटी और उद्भासल कर्ण। आप अगर हमसे पढ़ते हैं तो केवल हमसे पढ़ेंगे, क्योंकि होता क्या है कि अगर आप टीचर को आ, क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं या फिर स्विच करते हैं इससे उससे, तो आपको कॉन्सेप्ट में क्या हो जाएगा, मिसमैच हो जाएगा। तो अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं तो केवल हमारे वीडियो का इंतजार कीजिए और सब कुछ यहाँ पर कवर करा जाएगा। जैसे कि आप कोई पेड कोर्स या कोचिंग ज्वाइन किए हो, उसी तरह से हमारे कोर्स को यहाँ पर मानना है। ये जो 45 दिनों का कोर्स है इसको आपको देखना है, सब कुछ करना है, जो जो मैं कहूँगा वो करना है। उसके बाद जब हम एमसीक्यू लगाएंगे, टेस्ट लगाएंगे, फुल लेंथ टेस्ट लगाएंगे, तो आपको वहां पर बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना है। झारखंड का नंबर वन चैनल आप हमें बनाएंगे, ऐसा आशा है। अगला है जो ये डाह, चाबी काटी और उद्भासल कर्ण दो दो दिन, दो दो दिन, ठीक है, डाह भी, चाबी काटी भी, उद्भासल कर्ण दो दो दिन करके या तीन दिन करके, तो कुल मिलाकर यहाँ दस दिन लगेगा। साहित्य की स्मर्दन विधाएं, इसको भी दस दिन ले लीजिए, ठीक है, तो दस दिन, दस दिन और इधर क्या हो जाएगा पूरा से मान लीजिए दो चार पाँच दिन, तो किधर हो गया पच्चीस दिन। और ये जो खोरठा का बचा है व्याकरण, तो इसको ले लीजिए बीस दिन, ठीक है। अगर पैंतालीस दिन लिए तब, अगर इसको दस दिन में भी कवर कर सकते हैं खोरठा व्याकरण को, ठीक है, तो कुल मिलाकर तीस से पैंतालीस दिन अच्छे से आराम आराम से कवर करेंगे तब जाकर के। तो ये पैंतालीस दिन का खोरठा का कोर्स हो गया, पैंतालीस दिन को करेंगे, उसमें इसमें भी हम लोग एमसीक्यू करेंगे और जब पूरा कवर हो जाएगा तो फुल लेंथ टेस्ट लगाएंगे। तो कहाँ दिक्कत है बताइए, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, और ये मेरिट बनाएगा। आप हमारे साथ बने रहिए, देखिए कैसे हम लोग कंप्लीट करते हैं और मेरिट में आते हैं। अगला है पेपर थ्री में, पेपर थ्री डेढ़ सौ क्वेश्चन, देखिए डेढ़ सौ क्वेश्चन है, जीके से आपसे तीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मैंने, हम जो है अपने चैनल पर आपको टॉपिक्स दे रहे हैं डेली बेसिस पर, सत्तर दिनों के मास्टर प्लान से आप जुड़े हैं या नहीं, अगर नहीं जुड़े हैं तो जाइए जुड़िए। अभी तेरह या चौदह दिनों का कोर्स आया है, आप कहेंगे तो फिर से फ्रेश से इसके लिए हम पचास या साठ दिनों का एक स्ट्रेटेजिक वीडियो लेकर के आएंगे जिसमें इसको कवर करेंगे। लेकिन जो बुक लिस्ट बताया गया है, क्राउन, एनसीईआरटी सार संकलन और ल्यूसेंट या फिर ऑब्जेक्टिव क्राउन का चलेगा, तो वो आपके पास नहीं है तो आप हमें कहिएगा, मैं उसको, अब तो टाइम है, ठीक है, तो क्राउन को पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। आप केवल सुनिए ध्यान से पूरा वीडियो को जो हमारे चैनल पर आएंगे, एक एक करके धीरे धीरे करके ध्यान से सुनिएगा, सब कुछ रिवीजन के तौर पर आपको याद हो जाएगा क्राउन से। और इसका जो जनरल साइंस है उसको भी क्राउन और एनसीईआरटी सार संकलन से ही करना है, और इसके ऑब्जेक्टिव क्राउन से या लूसेंट से लगा लेंगे, और वो ऑब्जेक्टिव भी हम अपने चैनल पर डाल देंगे, आप सुन लीजिएगा, आपको पूरा याद हो जाएगा। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कहीं हड़बड़ाने का जरूरत नहीं है कि नब्बे दिनों में कैसे करेंगे, सब कुछ हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। अगर आप हमारे ऊपर विश्वास करते हैं, अगर आप हमारे ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं और लगता है कि नहीं JSSC CGL का ये बेस्ट प्लेटफॉर्म है, तो जरूर हमसे जुड़े रहिए। अगला है सामान्य गणित, आर एस अग्रवाल को कवर करना है, ठीक है, तो आर एस अग्रवाल आप लोग अपने से भी बनाइए और हम भी इसके वीडियो को वीडियो अपलोड करने शुरू कर देंगे आर एस अग्रवाल का कंप्लीट, ठीक है। रीजनिंग आप अपने से कीजिए, किरण का बुक मैंने कहा है उसको लगाइए अच्छे से। कंप्यूटर के लिए अब एमसीक्यू हम लेकर के आएंगे, ठीक है, और एमसीक्यू के जरिए ही आपको पूरा थ्योरी समझा देंगे। कंप्यूटर ज्ञान में एमसीक्यू के थ्रू ही पूरा कंप्यू जो कंप्यूटर का नॉलेज है वो करवा देंगे। और अब जो है आपको जो इस तरह से हम जो पीडीएफ बनाते हैं वैसे नहीं करके हैंड रिटन नोट्स जो होगा कंप्यूटर का वह लेकर के आएंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों। हैंड रिटन नोट्स जो है उस तरह से उससे ही पढ़ाएंगे, हैंड रिटन नोट्स से आपको, और हैंड रिटन नोट से पढ़ा करके आपको एमसीक्यू लगवा देंगे। 20 क्वेश्चन हो गया कंप्यूटर का, रीजनिंग आप ssc किरण से लगा लीजिए, ठीक है, पूरा उसको कर लीजिए, 20 क्वेश्चन आपके हो जाएंगे, कहीं से कुछ जाने वाला नहीं है। झारखंड का, झारखंड के मैंने कहा था उड़ान और ल्यूसेंट, तो उड़ान और ल्यूसेंट को मैं अपने चैनल पर पढ़ा रहा हूं। आप अगर कहेंगे तो उसे कंटिन्यू करेंगे, नहीं कहेंगे तो कंटिन्यू नहीं करेंगे। लेकिन मनीष रंजन सर की जो 7500 प्लस वाली जो क्वेश्चन का सीरीज है उसको अब हम कंटिन्यू करने वाले हैं। तो 40 क्वेश्चन यहां से, तो पूरा पेपर 3 में किस तरह से करेंगे सामान्य अध्ययन, और आप जरूर उससे 70 दिनों वाले मास्टर प्लान से जुड़े, ठीक है। और फिर उसके बाद सामान्य गणित है, जीके जीएस सब कुछ होकर के इस तरह से हम लोग कवर कर लेंगे। 90 दिनों का यह पूरा टारगेट बेस पर एक युद्ध स्तर पर अब तैयारी चलेगा। 90 दिनों में, मतलब पहले ही हम लोग 60 दिनों में कवर करेंगे सब कुछ को, और 30 दिन उधर क्या करेंगे, फुल लेंथ टेस्ट लगाएंगे पेपर 3 के लिए। पेपर 3 के लिए 60 दिन, ठीक है, पेपर 3 के लिए 60 दिन क्या करेंगे, आप हमारे साथ जुड़े रहिए केवल 60 दिन, केवल 60 दिन हम जो कहते हैं वह कीजिए। उसके बाद 30 दिन जो फुल लेंथ टेस्ट है उसको लगाइए, देखिए क्या होगा, ठीक है। एक जादू की तरह आप देखेंगे कि हमारे अंदर क्या बदलाव हो रहा है और किस तरह से हम जब फुल लेंथ टेस्ट लगा रहे हैं। तो आप जरूर आकर कमेंट में कहिएगा धन्यवाद सर। अगर आपने ऐसा नहीं कहा आपको मैं कहने के लिए विवश कर दूंगा, आपके साथ मैं इस, इस तरह से काम करूंगा। लेकिन आपको हमारे साथ 60 दिनों तक लगातार काम करना है, लगातार एड़ी चोटी का जोर लगा देना है। जो टॉपिक्स हम देंगे वह कीजिए, और जो हम वीडियो लेकर के आएंगे, क्राउन हो गया या फिर जो ऑब्जेक्टिव वाली बुक्स है उसको जो भी लेकर के आएंगे उसको अच्छे से सुनिए, उसको ध्यान से, और उसके ऑब्जेक्टिव लगाएंगे, सब कुछ करेंगे, ठीक है। जैसे मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, ये तो खत्म। कंप्यूटर, एमसीक्यू और हैंड रिटन से लेकर के आएंगे। झारखंड अभी चल रहा है, उसको सीरीज जो आप बोलेंगे तो थ्योरी वाली क्लास को कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो हम ऑब्जेक्टिव लेकर के आएंगे। तो ये पूरा पेपर 3 और पेपर 2 का जो खोरठा लिए हैं उसके लिए, पेपर 3 सबके लिए है और पेपर 1 में भी वही बात है। तो अगर आपको ये पूरा अच्छा लगा है, ठीक है, कि हाँ इस तरह से हम लोग 60 दिनों में पेपर 3 को और 30 दिन उधर टेस्ट लेंगे और इधर खोरठा को 30 से 45 दिन और फिर फुल लेंथ टेस्ट चलेगा। पेपर 1 भी बहुत सारा टाइम मिल जाएगा। तो एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी के तहत, एक गाइडेंस के तहत आप तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे साथ जरूर जुड़िए। और लास्ट में जाते जाते दोस्तों एक पंक्ति है, सुन ले, कि राह में मुश्किल होगी हजार, राह में मुश्किल होगी हजार। दोस्तों आपको नहीं करने के हजारों बहाने हैं, करने के कोई एक बहाने अगर आपके पास है, एक बहाना अगर आपके पास है, कोई भी एक बहाना, एक, एक ऐसा डिजायर, एक बर्निंग डिजायर जिसको नहीं करने से आपके जिंदगी में कुछ बड़ा बदलाव हो जाएगा, या फिर कोई भी एक बहाना, अपने मां को खुश करना है, अपने मां के आंखों में खुशी, अपने मां के आंखों में खुशी के आंसू देखना है, अपने पिताजी के आंखों में खुशी के आंसू देखना है, तो कोई एक बहाना ढूंढिए करने का। राह में मुश्किल होगी हजार, तुम दो कदम बढ़ाओ तो सही। अरे मुश्किल को सोच सोच कर कब तक बैठे रहोगे, मुश्किल को सोच सोच कर कब तक बैठे रहोगे? क्या बैठे रहने से तुम्हारी मुश्किल खत्म हो जाएगी क्या? तुम दो कदम बढ़ाओ तो सही, हो जाएगा हर सपना साकार। तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। अरे मुश्किल है पर इतना भी नहीं, मुश्किल है पर इतना भी नहीं कि तू कर ना सके। दूर है मंजिल लेकिन इतना भी नहीं कि तू पा ना सके, कि तू पा ना सके। दोस्तों वही करके दिखाना है जो लोग सोच भी नहीं सकते हैं। इस बार करके दिखाना है और ले करके दिखाना है, वैसे लोगों को लेकर के दिखाना है जो हमारे हार का इंतजार कर रहे हैं। तो वही बात है, दूर है मंजिल लेकिन इतना भी नहीं कि तू पा ना सके, तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। एक दिन तुम्हारा भी नाम होगा, तुम्हारा हमारा सबका, तुम्हारा भी सत्कार होगा। आज अपमान हो रहा है कोई बात नहीं, लेकिन सत्कार होगा जिसके हम डिजर्व करते हैं, जिसको डिजर्व करते हैं वो हमें मिलेगा। लेकिन डिजर्व तो करिए, एक डिजर्विंग कैंडिडेट तो बनिए, एक पात्र तो बनिए। अगर एक लोटा में छेद है तो उसमें पानी क्या रहेगा? तो वैसा लोटा बनिए जिसमें कि पानी रह सके, डिजर्विंग बनिए। बिना डिजर्विंग आप सोचते हैं रिजल्ट होगा, कुछ नहीं होगा। उसके बाद है तुम्हारा भी सत्कार होगा, तुम कुछ लिखो तो सही, तुम कुछ आगे पढ़ो तो सही, अरे तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। तो दोस्तों यहीं पर अपने वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो फैला दीजिए इसको, धुआं धुआं कर दीजिए। हर एक बच्चे के मोबाइल में हमारा वीडियो होना चाहिए और JSSC CGL को क्रैक करेंगे या फिर झारखंड के किसी भी एग्जाम में आप बैठने जा रहे हैं तो ये चैनल आपको सा, आपका साथ देगा। लेकिन आपको हमारे हम हमें भी आपकी जरूरत है, आपके सपोर्ट की जरूरत है, आपके प्यार की जरूरत है दोस्तों। तो अगर आप प्यार बरसाते हैं, अगर आप प्यार बनाए रखते हैं तो फिर देखिएगा क्या होता है, कुछ बड़ा होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, किसी ऐसे ही अच्छे वीडियो में। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप अपनी पढ़ाई में लगे रहें, अभी सो जाएं और कल से पढ़ाई करेंगे।